नमस्कार भारत के पहले डिजिटल मोबाइल न्यूस चानल में टू टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ अरामिका बुलिटिन के शुरुबात करते हैं हेडलाइन से केंद्रो और दिल्ली के अधिकारों पर आज होगा फैसला आमादुपाती की आचिका पर हाई कोट आज सुनाएगा फैसला ओफिसर के अपॉइंट्मेंट को लेकर जारी केंद्र की नोटिफिकेशन को दी थी चुनाटी जमाद और दावा के मुख्या हाफिस साइद ने फिर दी गीदर धमती पाकिस्तान सरकार से भारत के ग्रिह मंत्री राजनाथ सिंख का मूँ बंद करने की अपील की सार्क सम्मेलन के लिए राजनाथ पहुंचे है पाकिस्तान गुजरात के भविश्व का आज हो सकता है फैसला आनंदिवैन की जगा ने मुख्यमंत्री के नाम की हो सकती है गोशनाथ बीजेपी के राश्ट्र अध्याष अमिट शा पहुंचे अहम दबार केंद्र सरकार के बहु प्रतिश्वित मोटर या निस्वन शूधन विधैयक 2016 को कल मिली बंजूरी कई नियमों में खिये गए बदलाव या तायाद के नियमों का पालन नहीं करने पर भढ़ना पड़ेगा भारी जुर्माना और बिटेन की राजधानी लंडन में आतं की हमले किया अश्रंका एक शक्स ने चाकू से लोगों पर किया हमला एक महिला की मौट पांच अन्या गंभीर रूप से घायल जाच परताल में जुटी पुलिस केंद सरकार और दिल्ली सरकार के अधिकारों को लेकर दिल्ली हाई कोट आज फैसला सुनाने जा रही है इस फैसले से ये साफ होगा कि केजरिवाल और मोधी सरकार के पास पुलिस और जमीन से जुड़े मामलों में क्या फैसला लेने और आदेश करने का अधिकार होगा यानि दोनों सरकारों के बीच की लड़ाई को कोट से आने वाला फैसला खतम कर सकता है फिलहाल दिल्ली को पूर्ण राज़ु नहीं है और दिल्ली में पुलिस और लैंड से जुड़े सभी मामले केंदर के अधिकार में आते हैं पिछले साल ऐल्जी ने दिल्ली सरकार के कई अफसरों का अपॉंट्मेंट रोख दिया था केजरिवाल सरकार ने पिछले साल दिल्ली सरकार में आफिसर के अपॉइंटमेंट को लेकर जारी केंद्र के नोटिफिकेशन को दिल्ली हाई कोट में चालेंज किया था इसे पहले आमाधि पाथी हाइपार्ट को फैसला देने से रोकने के लिए सुप्रीम कोट भी जा चुकी है लेकिन सुप्रीम कोट शेगेज़िवाल सरकार को कोई राखत देने के बजाए हाइपार्ट से आने वाले फैसले का इंतजार करने को कहा था आतंगवादी सलाव दिन के बाद एक और आतंगवादी संगठन जमात उद्दावा के मुख्या हाफिस सईद ने राजुनाद सिंख के पाकिस्तान दोरे को लेकर एक बार फिर से जहर उगला और पाकिस्तान सरकार से कहा है अगर ये बात करने की कोशिश करे तो इनका मुँ बंद करे वरना इनका मुँ हम बंद करेंगे हाफिस सईद ने ये बाते बुद्वार राजुनाद सिंख के सार्क के मंतरी सतरीय सम्मेलन में भाग लेने इसलामबाद पहुँचने के बात कही तिलमिलाए सईद ने नवाज शरीफ सरकार में ग्रहमंतरी चौधरी निसार अली खान को राजुनाद सिंख से नहीं मिलने की सलह भी देदा ली और कहा कि चौधरी निसार अगर राजुनाद रोता हुआ वापस जाएगा तो तुम काम्याब और अगर ये हस्ता हुआ वापस जाएगा तो तुम हुकुमत छोड़ दो आम नागरिकों सरकार के लिए भी फायदेमंद माने जाने वाला गुद और सर्विस स्टैक संशोधन बिल कल राजुसभा में पास हो गया उपरी सदन में करीब आठ घंते की लंबी चर्चा के बाद देश्वाम बिल पर वोटिंग हुई संशोधन बिल के पक्ष में 203 वोट पड़े जबकि जैललिता की पार्टी AIA DMK ने वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया बिल के पास होने के बाद प्रधान मंती नरेंद्र मोधी ने ट्विट कर सभी दलो और उनके सदस्तेयों को धन्यवाद कहा वही विक्तमंत्री अरुन ज्येटली ने बिल के पास होने के बाद केक काट कर खुश्या मनाई इससे पहले उन्होंने ही संशोधित बिल को सदन के पतल पर रखा था उन्होंने ज्येस्टी को बीटे एक दशक का सबसे महतपूंड कर सुधार करार दिया ज्येटली ने बताया कि ज्येस्टी से भारत एक समान माकेट में बदल जाएगा उन्होंने कहा कि राजुसभा ने ज्येस्टी बिल को सिलेक्ट कमिटी में सौपा था ज्यादतर दलों में इस बिल को लेकर सहमती बन गई है केंज सरकार ने बहु प्रतिश्वित मोटर यान संशोधन विधैक 2016 को कल मंजूरी दे दी विधैक में यातायात नियमों के उनंगन पर भारी जुर्माना लगाने का प्रस्ताव है इन प्रस्तावों में शराब पीकर गाड़ी चलाने पर दस हजार रुपए तक का जुर्माना और हिट एंड रुन मामलों के लिए दो लाख रुपए का मुआवज़ा शामिल है सड़क दुरगटना में मौत होने की स्थिती में दस लाख रुपए तक के मुआवज़े का प्रावधान विधैक में किया गया है सड़क परिवहन और राजमार्क मंतरी नितन गड़करी ने कहा कि सड़कों को सुरक्षित बनाने और लाखों निर्दोश लोगों की जान बचाने की दुशा में ये एक एतिहासिक कदम है उन्होंने कहा कि विधैक के प्रावधान 18 राजियों के परिवहन मंतरीयों की सिफारिशों पर अधारित है और इसमें निर्धारित गती से तेज रफ्तार में गाड़ी चलाने पर 1000-4000 रुपाय तक के जुर्माने का प्रावधान किया गया है प्रधान मंतरी मोधी ने 6 वरिष्ट मंतरियों की ड्यूटी लगाई है कि वो पार्टी संसदों से बकायदा डिनर पर मिले और उनकी समस्याओं का निप्तारा करे पार्टी संसदों को 60-60 के ग्रुप में बाता गया और डिनर पर पहली मुलाकात विदेश मंतरी शिश्मा स्वराज और दूसरी ग्रह मंतरी राजनाज सिंख के साथ रखी गई पहली मुलाकात में खुद प्रधान मंतरी मोदी और बीजेपी अध्यक्ष अमिट शा के अलावा पार्टी के कई पदाधिकारी पहुझू थे सूतरों की माने तो बैठक में कई सांसदों ने मोदी से शिकायत की कि मंतरी से मिलने के लिए पार्टी सांसदों को कई दिन चक्कर काटने पड़ते हैं काम करवाना तो दूर की बात है ग्रे मंत्री राजनाज सिंग के साथ हुई डिनर मीटिंग में पार्टी सांसद प्रवेश वर्मा ने अमिट शा के सामने ये तक कह डाला कि जान बूच कर एक केंद्रे मंत्री उनके संसदी शेत्र के प्रोजेक्ट को रोकने में लगे हैं जिन से जनता का नुकसान तो हो ही रहा है पार्टी की इमेज भी खराब हो रही है प्रवेश वर्मा की बात का समर्थन कई और सांसदों ने भी किया गुजरात की मुख्यमंत रियानंदी बेन पटेल ने कल अपना इस्तफा राजपाल ओपी कोली को सौप दिया एहंदबाद में बीजेपी दफतर में चली बैठकों के दौर के बाद आनंदी बेन के अलावा बीजेपी प्रभारी दिनेश शर्मा और वी सतीश राजभवन पहुँचे जहां सीएम ने अपना इस्तफा दिया सोशल मीडिया के जरिये अपने इस्तफ़े की पेशकश करने वाली आनंदी बेन पटेल का इस्तफ़ा बीजेपी संसदिये बोट की बैठक में मनजूर किया गया इसके बाद शाम पाच बजे आनंदी बेन गवरनर को अपना इस्तफ़ा देने पहुँची हाला कि जब तक नए मुख्यमंत्री के नाम की घोशना नहीं होती है आनंदी बेन कारिवा हक मुख्यमंत्री के तौर पर बनी रहेगी आनंदी बेन ने इस्तफ़े के बाद आज सुभा बीजेपी के राश्ट्री अध्यक्र अमिश्वा एमदाबाद पहुच गए हैं शाबीजेपी विधायक दल की मीटिंग में हिस्ता लेंगे बैठक में वी सतीश और दिनेश शर्मा समेथ बीजेपी के मुख्यमंत्री के संभवेत दाविदार भी मौजूद रहेंगे प्रवर्दन रिदेशवाले ने पूर्वकेंद्री मंत्री श्रंकर सिंग वगेला और अन्या के खिलाफ कतहित मनी लॉंटरिंग का मामला दर्ज किया है ये मामला मुंबाई में नाशनल टेक्स्टाइल कॉर्पोरेशन की एक प्रमुक जमीन की बिक्री से संबंदित है कि एजन्स इस मामले में सी बी आई और अन्य एजन्सियों से जानकारी जुटाने के बाद जाच की है इसके अलावा उसने आरोपियों दुवारा जुटाई गई अपराद की कमाई की पहचान भी की है वगेला और अन्य लोग जिनका नाम FIR में है को जल्द पूछताज के लिए समन किया जाएगा कश्मीर घाटी में कलताजा जड़पों में कई सुरक्ष कर्मियों समेथ दरजनों लोग हायल हो गए इस बीच यहां एक अस्पताल के बाहर पैलिट गन से एक यूबक की मौत के बाद घाटी में जारी अश्वांती में मनने वालों की तादाद 51 पहुच गई अधिकारियों ने कानून विवस्ता बनाए रखने के लिए एतियाती उपायों के तहट घाटी के कई और इलाकों में कर्फ्यू लगा दिया लेकिन शेहर के छटा बल इलाके सहित कई जगाओं पर इन आदेशों का उलंगन हुआ चटा बल का रहने वाला रियाज एहमद कल रात कते तौर पार सुरक्षा बलों दुबारा मारा गया था घाटी के कई हिस्तों से प्रदर्शन कारियों और सुरक्षा बलों के बीच जड़ब की खबरे आई हैं दक्षन कश्मीर के कुलगाम जुले में वैपक स्तर परहिंसा हुई जिसमें कई सुरक्षा कर्मियों समेट दरजनों लोग घायल हुए अनादिकारिक रप्टों में घायलों की संख्या सतर बताई गई है दलितों पर हुए हमलों की घटनाओं से होने वाले नुकसान को भापते हुए RSS ने डैमज कंट्रोल की कमान संभाल ली है गुजरात और उतरप्रदेश दोनों ही राजियों में अगले साल चनाव होने हैं और उना में दलितों की पिटाई के मुद्धे पर बीजेपी बैक फुट पर है लिहाजा संग अब दलितों को लुभाने की योजना बनाने में जुट गया है इसकी शुरुवात RSS उना से ही कर रहा है जहां दलितों के लिए सामाजिक समरस्ता आयोजन किया जाएगा करम दलित बहनों के साथ मनाका समाजिक समरस्ता का संदेश देने की कोशिश करेंगे मायवती पर टिकटों में धांदली का आरोप लगाने के बाद बहुजन समाज पार्टी छोने वाले पूर बीएस पी नेता स्वामी प्रसाद मौरिया जल्द ही बीजेपी में शामिल हो सकते हैं सूतरों के मताविक मंगलवार को मौरिया और बीजेपी अधे अक्रामित शाह के बीच बैठक हुई इसके बाद से ही उनके बीजेपी में शामिल होने के कयास लगाय जा रहे हैं बताया जा रहा है कि स्वामी प्रसाद मौरिया आठ अगस्त को अधिकारिक रूप से बीजेपी के सदस्ता स्विकार कर सकते हैं पिछले दिनों मौरिया ने बीजेपी की चीफ मायावती पर टिकटों में खरीद फ्रोक्त का आरोप लगाते हुए पार्टी छोड़ दी थी मौरे ने BSV सुप्रीम मायाबती पर संगीन आरूप लगाते हुए कहा था कि उन्होंने अंबेट करके सपनों को बेचा है पार्टी में दलेतों की कोई सूध नहीं ले रही केंद सरकार ने पूर्वी सेक्टर में ब्रमोस सुपरसोनिक मिसाइलों की तैनाती के लिए अतिरिक्त ब्रमोस मिसाइलों को शामिल करने की मंदूरी दे दी है ये कवाया चीन से लगी सीमा के पास अपनी शम्ता बढ़ाने के उदेश्वे से की जा रही है इस मिसाइल की मारत शम्ता 290 किलोमीटर है सूत्रों के अनुसार सरकार चौथे ब्रमोस रेजीमेंट को मंदूरी दी है इसमें करीब सौ मिसाइले, पांच मोबाइल, सवचालित, लाउंचर और एक मोबाइल कमान पोस सहित कुछ अन्या हार्डवेर और सौफ्टवेर तेनाथ होंगे थलसेना इस मिसाइल का परिक्षन कर रही थी इसका आखरी परिक्षन मई 2015 में पूर्वी सेक्टर में हुआ था ये क्रूज मिसाइल पहाडों में दुश्मनों के ठिकानों को निशाना बना सकती है थलसेना में पहले ही ब्रमोस की तीन रेजीमेंट शुरू हो चुकी है उत्र कोरिया ने बुदवार को बैलिस्टिक मिसाइल का परिक्षन किया ये मिसाइल जापान की समुद्री सीमा में दागी गई जापान ने इस परिक्षन को अपनी सुरक्षा के लिए बड़ा खत्रा बताते हुए कहा कि वे ऐसे कदम को माफ नहीं कर सकता वही उत्र कोरिया के इस परिक्षन को अमारी की द्वाराथ हर्ड मिसाइल की योजना बध तैनाती के जवाब के तौर पर देखा जा रहा है दक्षन कोरिया के रक्षा मंतराले ने कहा कि मिसाइल को पश्टमी शहर अन्यूल के पास से स्थानिय समय अनुसार सुभा साथ बच के पचास मिनिट पर प्रिक्षिपित किया गया मंत्राले ने कहा कि मिसाइल ने करीब एक हजार कीमी का रास्ता तै कर जापान के अधिकार शेत्र वाले समुदर इलाके में गरी ये मध्यम दूसरी की रोंदोख मिसाइल हो सकती है उधर अमेरिका के विदेश मंत्राले ने उत्तर कोरिया को चतावनी दी कि किसी भी उकसावे या हमले से खुद की और अपने सैयोगियों की रक्षा करने के लिए वे पूरी तरह से तयार है अमेरिका ने तहरी के तालिबान पाकिस्तान से अलग हुए एक समू और ब्रिसल्स और पैरिस हमलों के एक संदिक्त को वैश्विक आतंगवादी घोशित कर दिया और उनकी किसी भी अमारिकी संपती पर रोक लगा दी विदेश विभाग ने कहा है कि इन प्रतिबंधों के कारण अमारिकी स्ट्र में पढ़ने वाले जमात उल अहरार और यूरोप के रहने वाले महमत अबरीनी की सभी तरह की संपतीयों पर रोक लगा दी गई है और अमारिकी लोगों को उनके साथ किसी भी लेंदेन से प्रतिबंधित कर दिया गया है जमात उल अहरार तहरी के तालिबान से अलग हुआ समू है ये समू अफगानिस्तान पाकिस्तान सीमा के निकट सक्रिय है बुटेन की राज़ानी लंदन में एक शक्स ने चाकू से लोगों पर हमला किया इस हमले में एक माहिला की मौत हो गई जबकि पांच अन्या घायल हो गए बाद में पुलिस ने हमलावर को गिरफतार कर लिया घटना सेंट्रल लंदन के रसल स्क्वेर की है पुलिस घटना को आतंकी हमले से जोड़ कर देख रही है पुलिस को सूचना मिली कि रसल स्क्वेर में एक शक्स चाकू से लोगों पर हमला कर रहा है और उसने काई लोगों को घायल कर दिया है पुलिस अपने साथ एंबुलिन्स को लेकर पहुंची हमले में कुल छे लोग हायल हुए थे जिसमें से एक महिला ने बाद में दम तोर दिया घटना के बाद अतिरिक्त पुलिस बल को घटना स्थल परतेनात किया गया है बुटेन के समय अनुसार घटना कल रात साड़े दस बज़े की है भारत और वेस्टन डीज के वीज खेले गए दूसरे टेस्ट मैच का रिजल्ट जो रहा एक समय भारत की जीत पकी मानी जा रही थी लेकिन रोस्टेन चेज ने भारत के पंजे से जीत को छीन लिया हा हाला की भारत अभी भी चार मैच की सीरीज में एक शुन्ने से आगे है इससे पहले रोस्टन चेज के शतक की बदावलत वेस्टन डीज ने भारत के खिलाव दूसरे क्रिकेट टेस्ट के पांच वे और अंतिम दिन जोरदार वापसी करते हुए दूसरे पारी में च्वाय तक 6 विकेट पार 319 रन बनाकर मैच ड्रा कराने की और कदम बढ़ा लिये थे गैरी सॉबर्स के लगभग 50 साल बाद किसी टेस्ट में पांच विकेट और शतक जड़ने के बाद चेज वेस्ट इंडीज के पहले खिलारी है जिन्होंने ये उपलब्धी हासल की है राष्ट्य डोपिंग निरोधग एजंसी से कलीन च्विट मिलने के बाद नरसिंग यादव को कल युनाइटेट विश्व कुष्टी से भी रियो उलम्पिक में भाग लेने की इजाज़त मिल गई नादा ने सुमवार को नरसिंग को बेकसू ठेहराया था वे यू डबलू डबलू के जवाब का इंतिजार कर रहा था क्यूंकि भारतिय कुष्टी माहसंग ने 74 किलो फ्रीस्टाइल वर्ग में उसके नाम पर पूर्ण विचार करने का आगर किया था भारतिय कुष्टी माहसंग के अध्यक्ष ब्रिज भूशन शरन सिंग ने कहा नरसिंग को नाडा से क्लीन चुट मिलने के तुरंद बाद हमने विश्व इकाई को पत्र लिखकर उसके नाम पर पूर्ण विचार करने के लिए कहा मुझे आज ये एलान करते हुए खुशी हो रही है कि उनाइटेड विश्व कुष्टी का जवाब आ गया है जुसने नरसिंग को रियो उनम्पिक में खेलने की अनुमती दे दी है खबरों के सफर में फिलहाल इतना ही देश और दुनिया की पलपल की खबरों के लिए बने रही है मेट्रो टीवी के साथ नमस्कार